तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का वोकैब एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपके वोकैब पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो वोकैब सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे वोकैब शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो हमारा सबसे पहला वर्ड है सेवर। सेवर का मतलब होता है ख़त्म करना या फिर तोड़ना किसी चीज़ को, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है डिसकनेक्ट या फिर कट ऑफ, यानी कि किसी चीज़ को ख़त्म करना, तोड़ना या फिर उससे अलग हो जाना। अब एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है they chose to sever their business partnership, यानी कि उन्होंने जो है वो अपने बिजनेस पार्टनरशिप को ख़त्म करने का फ़ैसला किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो सेवर इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है ईयर राउंड। ईयर राउंड का मतलब होता है साल भर, यानी कि साल भर होने वाला। जो चीज़ जो है वो कंप्लीट साल भर होती रहती है उसे कहा जाएगा ईयर राउंड। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है कंटिन्यूइंग थ्रू आउट द ईयर, यानी कि जो चीज़ साल भर होती है ऐसी कोई चीज़। For example, the botanical gardens are open year round, यानी कि जो बोटानिकल गार्डन्स है, जो वनस्पति के गार्डन है, जो उनके बाग है, वो हमेशा जो है वो साल भर खुले रहते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ईयर राउंड इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है काउंटेनेंस। काउंटेनेंस का मतलब होता है अनुमति देना, स्वीकार करना या फिर सहन करना किसी चीज़ को। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है टॉलरेट या फिर परमिट, यानी कि किसी चीज़ को सहन करना या फिर उसके लिए अनुमति देना, उसे स्वीकार कर लेना। For example, the teacher refuse to countenance cheating in any form, यानी कि शिक्षक ने किसी भी रूप में चीटिंग को बर्दाश्त करने से मना किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो काउंटेनेंस इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर।
तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है ऑर्केस्ट्रेट। ऑर्केस्ट्रेट का मतलब होता है आयोजन करना, कोई चीज़ तैयार करना, प्रिपेयर करना। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है ऑर्गेनाइज या फिर प्लान, यानी कि कोई चीज़ तैयार करना या फिर आयोजित करना। For example, the director orchestrated the scenes of the film with attention to detail, यानी कि डायरेक्टर ने जो है वो फिल्म की डिटेल को ध्यान में रखते हुए जो है वो उसके सीन्स को तैयार किया, यानी कि प्लान किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ऑर्केस्ट्रेट इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है इंटर्मिनेबल। इंटर्मिनेबल का मतलब होता है अंतहीन, जिसका कोई अंत नहीं होता, जो चीज़ ख़त्म नहीं होती उसे कहा जाएगा इंटर्मिनेबल। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडवर्ब है। सिनोनिम इसका होता है अनसीज या फिर एंडलेस, यानी कि ख़त्म न होने वाला। For example, the queue at the grocery store move interminable, यानी कि ग्रॉसरी स्टोर में जो लोगों की लाइन थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि उसका कोई अंत नहीं था, यानी कि बहुत लंबी लाइन थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इंटर्मिनेबल इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है बैट फॉर। बैट फॉर का मतलब होता है समर्थन करना, सपोर्ट करना किसी को, उसे कहा जाएगा बैट फॉर। और ये एक फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है सपोर्ट, यानी कि समर्थन करना, साथ देना। अब एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है she always bats for her friends when they are in trouble, यानी कि वो हमेशा अपने फ्रेंड्स को सपोर्ट करती है जब वो कोई मुसीबत में होते हैं, किसी ट्रबल में होते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बैट फॉर इस फ्रेजल वर्ब का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है बिस्पोक। बिस्पोक का मतलब होता है विशेष रूप से निर्मित, जो बहुत खास तरीके से बनाया गया हो उसे कहा जाएगा बिस्पोक। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है कस्टम मेड, यानी कि किसी चीज़ को जो है वो बहुत ही खास तौर से बनाना, विशेष रूप से बनाना। For example, the tailor crafted a bespoke suit for the wedding, यानी कि टेलर, टेलर ने जो है वो, अ, शादी के लिए एक बहुत ही खास तरीके से विशेष रूप से जो है वो एक सूट बनाया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बिस्पोक इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है।
तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है सब पार। सब पार का मतलब होता है औसत से कम, यानी कि नॉर्मल क्वालिटी से भी कम, कम क्वालिटी की कोई चीज़ होना, उसे कहा जाएगा सब पार। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है बिलो यूजुअल, यानी कि औसत से भी कम, यानी कि बहुत ही कम दर्जे का होना, बहुत ही कम क्वालिटी का होना। For example, the phone's camera was sub par compare to other models, यानी कि अदर मॉडल्स के कंपैरिजन में जो फ़ोन का कैमरा था वो बहुत ही ज़्यादा कम क्वालिटी का था, यानी कि औसत से भी कम दर्जे का था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो सब पार इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है स्पेस फेयरिंग। स्पेस फेयरिंग का मतलब होता है अंतरिक्ष यात्रा, यानी कि जो लोग अंतरिक्ष की यात्रा करते हैं उस यात्रा को कहा जाता है स्पेस फेयरिंग। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है स्पेस ट्रैवलिंग, यानी कि अंतरिक्ष की यात्रा करना। For example, space faring explorers face numerous challenges, यानी कि जो स्पेस फेयरिंग करते हैं ऐसे लोगों को जो है वो बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्पेस फेयरिंग इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा लास्ट वर्ड है बायलॉज। बायलॉज का मतलब होता है आदेश, यानी कि लोकल अथॉरिटी या फिर कॉरपोरेशन द्वारा जो है वो बनाए गए नियम या फिर रूल्स, यानी कि उनके ऑर्डर, उसे कहा जाएगा बायलॉज। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है रेगुलेशंस या फिर रूल्स, यानी कि नियम या फिर आदेश या फिर कोई जो है वो उनके नियम होते हैं वो। For example, violation of the bylaws can resulted in significant penalties, यानी कि किसी भी रूल का, किसी भी नियम का जो है वो उल्लंघन करने के लिए जो है वो सिग्निफिकेंट पेनाल्टीज़, यानी कि जो है वो दंड लग सकता है, यानी कि कोई भी शिक्षा मिल सकती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बायलॉज इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो पहले वाला वीडियो भी देख सकते हैं। Till then keep learning. Thank you.